इजूकेशन के फील्ड से नहीं हूँ, मैं एक कलाकार हूँ, एक आर्टिस्ट हूँ, एक क्रेटिव इंसान हूँ और आप लोग बहतर जानते हैं एजूकेशन के बारे में, इतने साल से आप एजूकेशन चला रहे हैं पिछले कुछ साल से मेरा अनुभव हुआ है, चूँके मैंने कुछ फिल्में की हैं, एक फिल्म थी तारे जमी पर, और अभी हाली में मेरी जो फिल्म आई है, त्री इडिएट्स, ये दोनों फिल्में एजूकेशन के टॉपिक पर हैं, तो लहाजा इस वज़े से मैंने काफ सही बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ, लेकिन मेरे कुछ विचार हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा, एजूकेशन से जो, जिनका संबंद है, और वो ये के सबसे पहले तो हर बच्चा खास होता है, ये मैंने डिस्कवर किया अपने रिसर्च में, हर बच्चा खास होता है, हर बच्चे में हमारी तरह, आपकी तरह और हर बच्चे में कुछ नकुछ काबलियत होती है, कुछ नकुछ कमजोरी होती है, मुझ में भी कमजोरी है, काबलियत है, आप में भी कुछ नकुछ काबलियत और कमजोरी है, और हर बच्चे में कुछ नकुछ कमजो उसका क्या दिल चाहता है? उसे किस चीज में खुशी मिलती है? वो हमें उसको help करना है कि हम उसको ढूँड सके. और उसमें हमें support करना है. और जो उसकी कमजोरी है उसमें हमें उसको support करना है. मुझे अकसर education institutes मुझे बुलते हैं कि हम हमारे school में सारे सुरहर Barnes & हमारे कितने बच्चे खुश् हैं सबसे बड़ा सवाल मेरा ये है How many have a children are happy? और वो happiness quotient है होने नियरी सबसे वह अहम है क्योंकि देखेगे पड़ाई लिखाई तो हम चीखी लेते हैं कि जब मुझे कोई específic होती है तो मैं कुछ नकुछ करके सीखी लेता हूं हमारी फिल्म थ्री इडियेट्स जब रिलीज होने वाले थी रिलीज से पहले हमने कई screenings रखे थे test screening जिसमें के हम audience जैसे आप लोग उनको बलाते हैं film दिखाते हैं उनसे पूछते हैं कि film कैसी लगी ऐसे एक test screening हमने किया था बंबई में एक factory में कारीगर लोग काम करते हैं तो करीब 25-30 कारीगर आये थें उस screening में screening के बाद उनका एक कारीगर था उसने मुझसे एक सवाल पूचा उसने मुझसे ये पूचा आप लोग ने फिल्म देखी है Three Idiots उसमें उसने मुझे एक सवाल पूचा जो बहुत कमाल का सवाल था उसने मुझे ये सवाल पूचा कि सर पिचर के अंत में हमें पता लगता है कि आप तो रंचोड़दास थे ही नहीं रैंचो तो थे ही नहीं तो certificate तो आपको मिला नहीं वो तो जावेज जाफरी को मिल गया तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए इतने बड़े patents 400 patents जापानी लोग आपके पीछे पड़े हैं तो आपको certificate तो मिला नहीं तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए बहुत ही एहम सवाल है ये बहुत ही important सवा आ यहाले और ये जो मत्ड़्धा है उसके हाट में जाता है यह कि जब मैं एग्जेम के लिए रट के जवाब देता हूं और उर जवाब में मुझे नंबर मिलते हैं और मैं पास हो जाता हूं तो मेरे हाथ में एक पर्चहा आता है जो मुझे कहता है कि पड़ा लिखाओं लेकिन वाकई में पड़ा लिखा हूँ या नहीं यह अभी तक में को शोर मालूम नहीं है लेकिन जब आप knowledge चाहते हैं कि आपको मिले विद्या मिले आपको तो फिर वो कागज का माइने कुछ होता नहीं है तो मैंने उसको जवाब में दो सवाल पूछे हैं मैंने बोला उसको कि भाईया आपको क्या लगता है मैं अच्छा एक्टर हूँ उसने बोला हाँ देश भर में आप सब लोग मानते हैं आपको आप अच्छे एक्टर हैं, मैंने उससे कहा कि भाईया मेरे पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है जो कहता है कि मैं अच्छा एक्टर हूँ, मेरे पास कोई कागज नहीं है जो मुझे बोलता है कि मैं अच्छा एक्टर हूँ, मैंने आपास कोई पर्चा है, सर्टिफिकेट है जो मुझे बताता है कि आप कटर हो, उसने बोला नहीं सर तो मैंने बोला आपका जवाब को इधर ही मिल गया Education is beyond marks, education is beyond grades, education is what you learn और मेरी इच्छा है कि हिंदुस्तान में हम education को इस नजरिय से देखें कि हम अपने बच्चों को वाकई शिक्षा दें और शिक्षा हम खुशी से दें क्योंकि शिक्षा में सिर्फ ग्यान नहीं होता शिक्षा में एक और चीज मिली दी होती है वो यह है कि हम अपने बच्चों को develop करते हैं as human beings आगे चलके वो जिन्दगी में अच्छे इंसान बने आगे चलके वो अपने पैरों पर खड़े रह सकें आगे चलके वो इज़त की जिन्दगी जी सकें आगे चलके वो दूसरों के बारे में ध्यान रखें आगे चलके वो किसी के चहरे पर मुस्कराहाट ला सकें जब से बच्चे पैदा होते हैं भच्चा घर आता है हम बच्चे को पुछते हैं माक्स कितने मिले 1st आया कि 2nd आया बोलता है second second आया तो अरे ? फर्स नी आया डन पड़ती इसको जो बुलता है मैं 10 आया तो उसकी तो हालत ही बुरी हो जाती बच्चे को लगता है यार यह first आना बड़ा जरूरी है उसको race में हम पुछते हैं तो हम race में first आएक second आए उसको बच्पन से जबसे वो lower kg में होता है जब lower kg में race होती है चमचा मूँ में लगा के उसमें नीबू डलके भागते है उसमें भी हम बच्चे को बुछते हैं रहे मेरा बेटा फर्स आएक लागता है मतलब parents चिला रहे हैं बेटा भागो मतलब नीबू लेके भागो तो उसमें होता क्या है कि बच्चे को लगता है कि यह बड़ा ज़रूरी है मेरे parents को हमेशा मेरे parents मुझे एक ही सवाल पूछते हैं मैं first आया कि नहीं उसके जहन में यह बात बैढ़ जाती है कि मेरे को अववल आना है मेरे को compete करना है मेरे को बाकी लोग से आगे निकलना है teachers भी यही सवाल उसको पूछते हैं आम तोर पे मेरे साथ हुआ है होता क्या है कि जब वो बच्चा 21 साल का होता है तो वो बड़ा selfish हो जाता है और उसको selfish हमने बनाया है हमारी system ने बनाया है वो अपनी बारे में सोचता है और किसे के बारे में नहीं सोचता है क्योंकि यही हमने उसको train किया है बच्पन से बच्पन से हमने उसको यही ट्रेन किया कि बेटा तुम पहले आना बाकी सब लोगो भूल जाओ तो जब वो नौजवान बनता है तो उसका नजरियां सुसाइटी की तरफ यही हो जाता है कि भाईया मुझे आगे बढ़ना है बाकी सब by hook or by crook I must succeed I don't care about anybody else मेरा यह दिल कहता है मेरा यह दिल चाहता है कि अगर हम जितने यहां parents हैं adults हैं youngsters हैं जो कल जाके parents बनेंगे अगर हम अपने बच्चों को यह सीख दें जब वो चोटे हैं जब वो घर आए हम उसको यह सवाल पूछें यह नहीं पूछें कि मार्क्स कितने मिले उसको यह पूछें कि बिटा आज तुमने किसकी मदद की आज तुमने किसके चेहरे पे मुसकराहट लाई अगर हम उसको यह पूछें तो उसको यह लगेगा कि यार ज़रूरी यह है मेरे पेरेंट्स मुझे हमेशा यह पूछते हैं मार्क्स का तो अभी पूछते नहीं वो मुझे यह पूछते बह SubsBER तुमने किसको हेल्प किया आज तो हेल्प करना लोगों को लोगों के बारे में सोचना लोगों के चेहरे पे मुस्कराहट लाना ये मेरे parents के लिए बड़ा important है psychologically वो इस चीज़ के साथ बड़ा होगा school वो ही जाएगा पढ़ाई लिखाई वो ही करेगा वो उसका नजरिया थोड़ा बदल जाएगा जब वो नौजवान, जब वो बच्चा नौजवान बनेगा 21 साल का होगा और सारे बच्चे उस उमर के जब 21 साल के होंगे हमारी society चेंज हो जाएगी क्योंकि तब क्योंकि तब हमारी society में ऐसे नौजवान होंगे जो खुद के बारे में नहीं सोच रहे हैं, दूसरों के बारे में सोच रहे हैं तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे education system में मैं देखना चाहूंगा जो मैंने अपने school life में नहीं देखी कि हमको ये एहमियत इस पे दी जा रही है कि हम अपने आसपास के बच्चों को कितना help कर रहे है ये एक बहुत बड़ी तबदिली अगर आ जाए तो मुझे लगता है कि हमारा देश बहुत सुदर सकता है बहुत बदल सकता है